बोलिए सत्यनारायण भगवान की जय। नमस्कार प्रिय भक्तों, आज मैं आपको सत्यनारायण व्रत की कथा सुनाऊंगा, लेकिन उससे पहले पूजन विधि मैं आपको बताता हूँ। श्री सत्यनारायण व्रत पूर्णिमा व संक्रांत के दिन शाम के समय स्नानादि से निवृत्त होकर करनी चाहिए। पूर्व की ओर मुख करके पूजा स्थान में आसन पर बैठकर श्रद्धापूर्वक श्री गणेश, गौरी, वरुण, विष्णु आदि देवताओं का ध्यान करके पूजन करें और संकल्प करें कि मैं सत्यनारायण स्वामी का पूजन तथा कथा श्रवण करता रहूँगा। पुष्प हाथ में लेकर सत्यनारायण भगवान का ध्यान कर यज्ञोपवीत, पुष्प, धूप, नैवेद्य आदि अर्पित कर स्तुति करें। हे भगवान, मैं श्रद्धा पूर्वक फल, जल आदि सामग्री आपको अर्पण कर बारंबार नमस्कार करता हूँ। कृपया आप अपने भक्त द्वारा की गई आराधना स्वीकार करो। तत्पश्चात श्री सत्यनारायण भगवान की कथा श्रवण करें या पढ़ें। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। श्री सत्यनारायण व्रत कथा का प्रथम अध्याय। व्यास जी ने कहा, एक समय नैमिषारण्य तीर्थ में शौनकादि अठासी हजार ऋषियों ने पुराणवेता श्री सूत जी से पूछा, हे सूत जी, इस कलयुग में वेद विद्या रहित मानवों को प्रभु भक्ति किस प्रकार मिलेगी और उनका उद्धार कैसे होगा? हे मुनिनाथ, आप ऐसा कोई व्रत अथवा तप बताइए जिसके करने से मनुष्य थोड़े ही समय में पुण्य प्राप्त कर सके और उसे मनोवांछित फल भी मिले। ऐसे मनोरथ पूर्ण करने वाली कथा सुनने की हमारी प्रबल इच्छा है। श्री सूत जी बोले, हे वैष्णवों में पूज्य, आप सभी ने मानव हित की बात पूछी है। अब आप सब के अनुरोध पर मैं उस श्रेष्ठ व्रत को अवश्य कहूँगा जिसे नारद जी ने एक समय भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी से पूछा था और श्री विष्णु ने नारद जी को बताया था। उस कथा को मैं तुम सबसे कहूँगा, सुनो। किसी समय योगी राज नारद जी दूसरों के हित की इच्छा करके अनेक लोकों में घूमते हुए मृत्यु लोक में आ पहुँचे। यहाँ अनेक योनियों में जन्मे हुए सभी मनुष्यों को अपने कार्यों के द्वारा दुखी देखकर विचार किया कि किस यत्न के करने से इनके दुखों का अंत हो सकेगा। ऐसा अपने मन में सोचकर नारद विष्णु धाम पहुँचे और विष्णु लोक में नारद जी पीत वर्ण और चार भुजाओं वाले देवताओं के देवता नारायण को, जिनके हाथ में शंख, चक्र, गदा और पद्म थे, और गले में वरमाला पहने हुए थे। उन्हें देखकर उनकी स्तुति करने लगे। नारद जी विष्णु जी से बोले, हे प्रभु, आप अत्यंत शक्ति से संपन्न हैं। मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती। आपका आदि मध्य अंत कोई नहीं जानता। आप निर्गुण स्वरूप सृष्टि के कारण भक्तों के दुखों को हरने वाले हैं। आपको मेरा नमस्कार है। नारद जी से इस प्रकार की स्तुति सुनकर भगवान लक्ष्मीपति विष्णु जी बोले, हे मुनि श्रेष्ठ नारद जी, आपके मन में क्या है? आपका किस काम के लिए यहाँ आना हुआ है? आप मुझे बताइए। तब नारद जी ने कहा, हे प्रभु, मृत्यु लोक में सभी प्राणी जो अनेक योनियों में पैदा हुए हैं, अपने अपने कर्मों के द्वारा अनेक प्रकार के दुखों से दुखी हो रहे हैं। हे नाथ, यदि आप मुझ पर दया रखते हो तो बताइए कि उन मनुष्यों के सभी दुख थोड़े से ही प्रयत्न से कैसे दूर हो सकते हैं। श्री विष्णु भगवान ने कहा, हे नारद, मनुष्यों के हित के लिए तुमने बहुत अच्छा प्रश्न किया है। जिस व्रत के करने से मनुष्य मोह के बंधन से छूट जाता है, वह व्रत मैं तुमसे कहता हूँ, सुनो। बहुत पुण्य को देने वाला, स्वर्ग तथा मृत्युलोक दोनों में दुर्लभ एक उत्तम व्रत है। आज मैं तुमसे कहता हूँ, श्री सत्यनारायण का व्रत विधि पूर्वक करने पर मनुष्य इस धरती पर सुख भोग कर मृत्यु के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति करता है। श्री विष्णु भगवान के अमृत से भरे वचन सुनकर नारद जी बोले, हे प्रभु, उस व्रत का क्या विधान है? उस व्रत का क्या फल है? इस व्रत को पहले समय में किस किस ने किया है और किस दिन यह व्रत किया जाना चाहिए? कृपा इस व्रत की वृद्धि और विधान मुझे विस्तार पूर्वक कहो। मुझे यह सब सुनने की इच्छा है। विष्णु भगवान बोले, हे नारद, सभी प्राणियों के दुखों को दूर करने वाला यह व्रत सब स्थानों पर विजयी करने वाला एक अमोघ अस्त्र है। भक्ति और श्रद्धा के साथ मनुष्य किसी भी दिन श्री सत्यनारायण भगवान की संध्या के समय ब्राह्मण एवं भाई बहनों के साथ धर्म परायण होकर पूजा करे, भक्ति भाव से पूर्ण हो, नैवेद्य केले का फल, शहद, घी, शक्कर या गुड़, दूध, गेहूं का आटा लेकर भगवान को चढ़ावे और उसके पश्चात ब्राह्मण को भोजन करावे और फिर स्वयं भोजन करे। रात्रि में जागरण करना चाहिए।
और समस्त मनोरथ निश्चय ही पूरे होते हैं। विशेष रूप से कलयुग काल में मृत्युलोक में यही एक मोक्ष का सरल उपाय है, जिससे अल्प समय में और कम धन में महान पुण्य की प्राप्ति हो सकती है। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। सूत जी बोले, हे ऋषियों, जिन्होंने पहले समय में इस व्रत को किया है, अब मैं उनका इतिहास कहता हूँ, कृपया आप सब ध्यान से सुने। सुंदर काशीपुरी नगरी में अत्यंत निर्धन ब्राह्मण रहता था। वह ब्राह्मण नित्य प्रीति भूख प्यास से व्याकुल होकर पृथ्वी पर भ्रमण करता था। ब्राह्मणों से प्रेम करने वाले श्री विष्णु भगवान ने ब्राह्मण को दुखी देखकर एक दिन बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करके उस दुखी ब्राह्मण के समक्ष पहुंचकर आदर के साथ पहुंच पूछा, हे ब्राह्मण, तुम दुखी होकर पृथ्वी पर क्यों घूमते हो? हे श्रेष्ठ ब्राह्मण, यह सब मुझसे कहो, मैं तुम्हारी कथा सुनना चाहता हूँ। दरिद्र ब्राह्मण बोला, मैं एक निर्धन ब्राह्मण हूँ, भिक्षा के लिए पृथ्वी पर फिरता हूँ। हे भगवान, यदि आप मेरी गरीबी दूर करने का उपाय जानते हो तो कृपा कर मुझसे कहें। वृद्ध ब्राह्मण के रूप में विष्णु भगवान जी बोले, हे श्रेष्ठ ब्राह्मण, तू सत्यनारायण भगवान का व्रत कर, जो सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। दरिद्र ब्राह्मण को व्रत का सारा विधान बतलाकर बूढ़े ब्राह्मण का रूप धारण करने वाले श्री सत्यनारायण भगवान अंतर्ध्यान हो गए। जिस व्रत के विषय में मुझे वृद्ध ब्राह्मण ने बतलाया है, मैं उस व्रत को अवश्य ही करूंगा। ऐसा मन में निश्चय कर वह निर्धन ब्राह्मण अपने घर पहुंचा। परंतु उस रात्रि उस ब्राह्मण को नींद नहीं आई। अगले दिन वह जल्दी उठा और श्री सत्यनारायण भगवान का ध्यान कर उनका व्रत करने का निश्चय कर भिक्षा के लिए चल पड़ा और प्रभु की माया से उस दिन उसको भिक्षा में बहुत सारा धन मिला। तब उसने अपने घर आकर भगवान का विधि पूर्वक पूजन किया, जिसके करने से वह दरिद्र ब्राह्मण सब दुखों से छूटकर अनेक प्रकार की संपत्तियों से युक्त हो गया। तब से वह हर महीने सत्यनारायण भगवान का व्रत करने लगा। श्री सत्यनारायण भगवान के व्रत को जो मनुष्य बताई गई विधि के अनुसार श्रद्धा पूर्वक करेगा, वह सब पापों से छूटकर मोक्ष को प्राप्त होगा। आगे जो मनुष्य पृथ्वी पर सत्यनारायण भगवान का व्रत करेगा, वह भी सब दुखों से छूट जाएगा। इस तरह नारद जी से सत्यनारायण भगवान का कहा हुआ यह व्रत मैंने तुमसे कहा। हे ब्राह्मण, अब और क्या सुनना चाहते हैं, मुझसे कहें।
तब ऋषियों ने कहा, हे मुनिनाथ, संसार में उस ब्राह्मण से सुनकर किस किस ने इस व्रत को किया, हम सब सुनना चाहते हैं। हमारे मन में यह सब सुनने की इच्छा है। श्री सूत जी ने कहा, हे मुनियों, जिस जिस प्राणी ने इस व्रत को किया उन सब की कथा ध्यान पूर्वक सुनो। एक समय वह ब्राह्मण अपने घर पर अपने भाई बहनों के साथ व्रत कर रहा था। उसी समय एक बूढ़ा लकड़हारा वहां आया। उसने सिर पर रखा लकड़ियों का गट्ठड़ बाहर रख दिया और उस ब्राह्मण के घर में चला गया। प्यास से व्याकुल लकड़हारे ने उस ब्राह्मण को व्रत करते हुए देखा और वह प्यासे को भूलकर उस ब्राह्मण को नमस्कार कर पूछने लगा, हे ब्राह्मण देवता, आप यह किसका पूजन कर रहे हैं? इस व्रत को करने से क्या फल मिलता है? कृपा कर मुझे बताइए, मेरी सुनने की इच्छा है। ब्राह्मण उस वृद्ध लकड़हारे से बोला, हे भाई, यह सब मनोकामनाओं को पूरा करने वाला सत्यनारायण भगवान का व्रत है। इसकी ही कृपा से मेरे घर में धन धान्य की समृद्धि हुई है। ब्राह्मण से सत्यनारायण भगवान के व्रत में जानकर वह लकड़हारा बहुत प्रसन्न हुआ। भगवान का चरणामृत ले प्रसाद ग्रहण करने के बाद वह अपने घर पहुंचा। अगले दिन लकड़हारे ने अपने मन में इस प्रकार का संकल्प किया कि आज गांव में लकड़ी बेचने से जो धन मिलेगा उसी से मैं भगवान का व्रत करूंगा। ऐसा मन में सोचकर वह लकड़ियां अपने सिर पर रखकर जिस नगर में धनवान लोग रहते थे ऐसे सुंदर नगर में गया और भगवान की कृपा से उस दिन उसे उन लकड़ियों का दाम पहले से चौगुना मिला। तब वह बूढ़ा लकड़हारा अति प्रसन्न हो पक्के केले की फली, शक्कर, शहद, दूध, घी, दही और गेहूं इत्यादि लेकर अपने घर आ गया। उसने अपने भाई बहनों के साथ भगवान का पूजन और व्रत किया। उस व्रत के प्रभाव से वह बूढ़ा लकड़हारा धन पुत्र आदि से युक्त हो संसार के समस्त सुख भोग कर अंत में बैकुंठ धाम को चला गया। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। बोलिए विष्णु भगवान की जय। श्री सूत जी बोले, हे श्रेष्ठ मुनियों, आगे की एक कथा कहता हूँ। पूर्व काल में उल्का मुख नाम का एक बुद्धिमान राजा हुआ करता था। वह सत्य बोलता और जितेंद्रिय था। प्रतिदिन देवताओं के स्थानों पर जाता और उनको धन देकर कष्ट दूर करता था।
उसकी पत्नी कमल के समान मुख वाली सती साध्वी औरत थी। भद्रशीला नदी के तट पर उन्होंने श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत किया। उस समय वहाँ साधु नाम का एक व्यापारी आया। उसके पास व्यापार के लिए बहुत साधन था। वह वैश्य नाव को किनारे पर ठहरा कर राजा के पास आया और राजा को व्रत करते हुए देखकर विनयशील वाणी से बोला, भक्ति युक्त चित्त से आप यह किसका पूजन कर रहे हैं? मेरी सुनने की इच्छा है, कृपया आप मुझे सविस्तार बताएं। महाराज उल्कामुख ने कहा, हे साधु, मैं अपने भाई बहनों के साथ पुत्र की प्राप्ति हेतु सर्वशक्ति संपन्न महान शक्तिशाली सत्यनारायण भगवान का व्रत व पूजन कर रहा हूँ। राजा के भक्तियुक्त वचनों को सुनकर उस साधु नामक वैश्य ने आदर से कहा, हे राजन, मुझे भी इस व्रत का संपूर्ण विधान समझाएं। मैं भी आपके बताए अनुसार इस व्रत को अवश्य करूंगा। मैं भी संतानहीन हूँ और मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस व्रत के करने से निश्चय ही मुझे भी संतान की प्राप्ति होगी। राजा से व्रत का सब विधान सुनकर व्यापार से निवृत्त हो वह वैश्य व्यापारी आनंद के साथ अपने घर पहुंचा। उस वैश्य ने अपनी पत्नी लीलावती से संतान देने वाले उस व्रत का संपूर्ण वृत्तांत कह सुनाया और स्वयं प्रण किया कि जब मेरे संतान होगी तब मैं इस व्रत को करूंगा। एक दिन उसकी पत्नी लीलावती आनंदित हो सांसारिक धर्म में प्रवृत्त होकर श्री सत्यनारायण भगवान की कृपा से गर्भवती हो गई। दसवें महीने में उसके एक सुंदर कन्या को जन्म दिया। दिनों दिन वह कन्या इस तरह बढ़ने लगी जैसे शुक्ल पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है। कन्या का नाम कलावती रखा गया। तब एक दिन लीलावती ने मीठे शब्दों में अपने पति को स्मरण करवाया, हे नाथ, आपने जो भगवान का व्रत करने का संकल्प किया था अब आप उसे करिए, अब आप उस व्रत को पूरा कीजिए। तब साधु वैश्य ने कहा, हे प्रिय, मैं कन्या के विवाह पर इस व्रत को करूंगा। इस प्रकार अपनी पत्नी को आश्वासन देकर वह साधु वैश्य अपने व्यापार को करने दूसरे नगर चला गया। कलावती पिता के घर में बड़ी हो रही थी और एक दिन साधु ने जब अपनी पुत्री को नगर में सखियों के साथ खेलते देखा तो एक दूत को बुलाकर कहा, हे दूत, हमारी पुत्री के लिए कोई अच्छा सा वर देख करके लाओ।
उसकी आज्ञा सुनकर दूत कंचन नगर पहुंचा और बड़ी खोज और देखभाल कर वैश्य की पुत्री हेतु एक सुयोग्य सुशील वाणिक पुत्र खोज कर ले आया। उस सुयोग्य वर को देखकर राजा ने खुशी खुशी अपनी पुत्री का विवाह उस वाणिक पुत्र के साथ कर दिया। परंतु दुर्भाग्यवश विवाह के समय भी सत्यनारायण भगवान का व्रत करना भूल गया। इस पर सत्यनारायण भगवान क्रोधित हो गए। उन्होंने वैश्य को श्राप दिया कि तुम्हें दुख प्राप्त होगा। अपने कार्य में दक्ष वैश्य अपने जमाई सहित नावों को लेकर व्यापार के लिए समुद्र के समीप स्थित रतनसारपुर नामक नगर में पहुंचा। दोनों ससुर जमाई चंद्रकेतु राजा के नगर में व्यापार करने लगे। एक दिन भगवान सत्यनारायण की माया से प्रेरित होकर एक चोर राजा का धन चुरा कर भागा जा रहा था, लेकिन राजा के सैनिकों को अपने पीछे आते देखकर चोर ने घबराकर राजा के धन को वहीं नाव में चुपचाप रख दिया जहां वो दोनों ससुर जमाई ठहरे हुए थे, और स्वयं वहां से भाग गया। जब सैनिकों ने उस वैश्य के पास राजा के धन को रखा देखा तो दोनों को बांधकर राज दरबार में ले गए और राजा के समीप उन दोनों ससुर जमाई को ले जाकर बोले, हे राजन, हम ये दो चोर पकड़ कर लाए हैं, देखकर आज्ञा दें। तब राजा ने उनकी बात सुने बिना ही उन्हें कारागार में डालने की आज्ञा दे दी। इस प्रकार निर्दोष होते हुए भी राजा की आज्ञा से उन्हें कठिन कारावास में डाल दिया तथा उनका सारा धन छीन लिया गया। सत्यनारायण भगवान के श्राप के कारण साधु की पत्नी लीलावती व पुत्री कलावती भी घर पर बहुत दुखी हुई। उनके घर पर जो धन रखा था चोर चुरा कर ले गए। शारीरिक व मानसिक पीड़ा तथा भूख प्यास से अति दुखित हो भोजन की चिंता में लीलावती की कन्या कलावती एक ब्राह्मण के घर गई। उसने ब्राह्मण को सत्यनारायण का व्रत करते देखा। उसने कथा सुनी, प्रसाद ग्रहण कर रात को घर आई। लीलावती ने अपनी पुत्री कलावती से पूछा, हे पुत्री, तू अब तक कहाँ रही और तेरे मन में क्या है? कलावती बोली, हे माता, मैं ब्राह्मण के घर कुछ भोजन के लिए गई थी। मैंने वहाँ श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत होते देखा है, इसलिए मुझे वहाँ देर हो गई। कन्या के वचनों को सुनकर लीलावती श्री सत्यनारायण भगवान के पूजन की तैयारी करने लगी और उसने परिवार व भाई बहनों सहित सत्यनारायण भगवान का पूजन और व्रत किया।
और वर मांगा कि मेरे पति और दामाद शीघ्र ही लौट आएं और साथ ही अपने अपराधों के लिए श्री सत्यनारायण भगवान से क्षमा याचना की। श्री सत्यनारायण भगवान जी लीलावती के सूरत और पूजन से अत्यंत प्रसन्न हुए और उन्होंने राजा चंद्रकेतु को स्वप्न में दर्शन देकर कहा, हे राजन, जिन दोनों वैश्यों को तुमने बंदी बना रखा है वे निर्दोष हैं, उन्हें प्रातः ही छोड़ दो। उनका सब धन जो तुमने ग्रहण किया है उसे लौटा दो, अन्यथा मैं तेरा धन राज्य पुत्र आदि सब नष्ट कर दूंगा। राजा को ऐसे वचन कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। प्रातःकाल राजा चंद्रकेतु ने सभा में सबको अपना स्वप्न सुनाया और सैनिकों को आज्ञा दी कि दोनों वाणिक पुत्रों को कैद से मुक्त कर सभा में लाया जाए। दोनों ने आते ही राजा को प्रणाम किया। राजा ने कोमल वचनों से उनका सत्कार करते हुए कहा, हे महानुभावों, तुम्हें दुर्भाग्यवश ऐसा दुख प्राप्त हुआ है, लेकिन अब तुम्हें कोई भय नहीं है। ऐसा कहकर राजा ने उनको नए नए वस्त्राभूषण पहनाए तथा उनका जितना धन लिया था उससे दुगना धन देकर आदर से विदा किया। दोनों वैश्य अपने घर को चल दिए। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय, बोलिए विष्णु भगवान की जय। श्री सूत जी बोले, वैश्य ने मंगलाचार करके यात्रा आरंभ की और अपने नगर को चला। उनके थोड़ी दूर आगे बढ़ने पर दंडी वेशधारी श्री सत्यनारायण ने उनसे पूछा, हे साधु, तेरी नाव में क्या है? अभिमानी वाणिक हंसता हुआ बोला, हे दंडी, आप क्यों पूछते हो? क्या धन लेने की इच्छा है? मेरी नाव में तो बेल और पत्ते भरे हैं। वैश्य का कठोर वचन सुनकर दंडी वेशधारी श्री सत्यनारायण भगवान ने कहा, तथास्तु, तुम्हारा वचन सत्य हो। और ऐसा कहकर दंडी वेशधारी वहां से चले गए और कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैठ गए। दंडी महाराज के जाने के पश्चात वैश्य ने नित्य क्रिया से निवृत्त होने के बाद नाव को ऊंची उठी देखकर अचंभा किया तथा नाव में बेल पत्ते आदि देखकर मूर्छित हो जमीन पर गिर पड़ा। मूर्छा खुलने पर शोक प्रकट करने लगा। तब उसके जमाई ने कहा, आप शोक ना करें, यह दंडी महाराज का श्राप है, अतः उनकी शरण में ही चलना चाहिए।
तभी हमारी मनोकामना पूर्ण होगी। जमाई के वचन सुनकर वैश्य दंडी महाराज के पास पहुंचा और अत्यंत भक्ति भाव से प्रणाम करके बोला, मैंने जो आपसे असत्य वचन कहे थे उनके लिए मैं आपसे क्षमा मांगता हूँ। और ऐसा कहकर रोने लगा। तब दंडी भगवान बोले, हे बाणिक पुत्र, मेरे श्राप से बार बार तुझे दुख प्राप्त हुआ है, लेकिन फिर भी तुमने मेरी कभी पूजा नहीं की। वैश्य ने कहा, हे भगवान, आपकी माया से मोहित ब्रह्मा आदि भी आपके रूप को नहीं जानते, मैं अज्ञानी कैसे जान सकता हूँ? आप प्रसन्न हो जाइए, मैं अपने समर्थ के अनुसार आपकी पूजा करूँगा। मेरी रक्षा करो और पहले के समान मेरी नौका को धन से परिपूर्ण कर दो। उसके भक्ति युक्त वचनों को सुनकर श्री सत्यनारायण भगवान प्रसन्न हो गए और उसको इच्छा अनुसार वर देकर अंतर्ध्यान हो गए। तब श्वसुर व जमाई दोनों ने नाव पर आकर देखा कि नाव धन से परिपूर्ण है। फिर वह भगवान सत्यनारायण का पूजन कर साथियों सहित अपने नगर को चल दिया। जब वह अपने नगर के निकट पहुंचा तब उसने एक दूत को घर भेजा। उस दूत ने साधु के घर जा उसकी स्त्री को नमस्कार कर कहा, आपके पति अपने दामाद सहित इस नगर के समीप आ गए हैं। लीलावती और उसकी कन्या कलावती उस समय भगवान की पूजा कर रही थी। दूत के वचनों को सुनकर साधु की पत्नी ने अत्यंत हर्ष के साथ सत्यदेव का पूजन पूर्ण कर अपनी पुत्री से कहा, मैं अपने पति के दर्शन को जाती हूँ, तू कार्य पूर्ण कर शीघ्र आ जाना। माँ के जाते ही पुत्री कलावती पूजन एवं प्रसाद छोड़कर अपने पति के दर्शन के लिए चली गई। प्रसाद का अपमान होने के कारण सत्यदेव ने रुष्ट होकर उसके पति को नाव सहित पानी में डुबा दिया। कलावती अपने पति को न देखकर रोती हुई जमीन पर गिर पड़ी। अपने जमाई और पुत्री की दशा देखकर साधु वैश्य बोला, हे प्रभु, मुझसे या मेरे परिवार से जो भूल हुई है उसे क्षमा करो। उसके दीन वचनों को सुनकर सत्यदेव प्रसन्न हो गए। आकाशवाणी हुई, हे वैश्य, तेरी कन्या मेरे प्रसाद को छोड़कर आई है, इसलिए इसका पति अदृश्य हुआ है। यदि वह घर जाकर प्रसाद खाकर लौटे तो इसे इसका पति अवश्य मिलेगा। आकाशवाणी सुनकर कलावती ने घर पहुंचकर प्रसाद खाया और फिर आकर पति के दर्शन किए। तत्पश्चात वैश्य ने वहीं बंधुओं के साथ भगवान का विधि पूर्वक पूजन किया। वह इस लोक का सुख भोग कर अंत में स्वर्ग लोक को गया। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय।
श्री सूत जी ने आगे कहा, हे ऋषियों, मैं एक और भी कथा कहता हूँ, सुनो। प्रजा पालन में लीन तुंगध्वज नाम का एक राजा हुआ करता था। उसने भगवान सत्यनारायण देव का प्रसाद त्याग कर बहुत दुख पाया। एक समय राजा वन में जंगली पशुओं को मारकर बड़ के वृक्ष के नीचे आया। वहां उसने ग्वालों को भक्ति भाव से बंधुओं सहित श्री सत्यनारायण जी का पूजन करते देखा। राजा अहंकारवश वहां नहीं गया और ना ही प्रसाद खाया। प्रसाद त्याग कर अपने नगर को गया तो उसने वहां अपना सब कुछ नष्ट पाया। तो वह समझ गया कि यह सब प्रसाद के अपमान के कारण हुआ है। तब वह विश्वास कर दोबारा उसी स्थानों पर आया और ग्वालों के साथ विधि पूर्वक पूजन कर प्रसाद खाया तो सत्यनारायण भगवान की कृपा से सब कुछ पहले जैसा ही हो गया और मरने पर स्वर्ग लोक को गया। जो मनुष्य इस परम दुर्लभ व्रत को करेगा, श्री सत्यनारायण भगवान की कृपा से उसे धन धान्य की प्राप्ति होगी, निर्धन धनी होगा और बंदी बंधन से मुक्त होकर निर्भय हो जाता है। संतानहीनों को संतान की प्राप्ति होती है तथा सब मनोरथ पूर्ण होकर अंत में वह बैकुंठ धाम को जाता है। जिन्होंने पहले इस व्रत को किया, अब उनके दूसरे जन्म की कथा भी सुनिए। शतानंद नामक वृद्ध ब्राह्मण ने सुदामा के रूप में जन्म लेकर श्री कृष्ण की भक्ति कर मोक्ष प्राप्त किया। उल्कामुख नाम के महाराज राजा दशरथ बने और श्री रंगनाथ का पूजन कर बैकुंठ को प्राप्त हुआ। साधु नाम के वैश्य ने धर्मात्मा व सत्य प्रतिज्ञ राजा मोरध्वज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मोक्ष प्राप्त किया। महाराजा तुंगध्वज स्वयंभू मनु हुए। उन्होंने बहुत से लोगों को भगवान की भक्ति में लीन कर मोक्ष प्राप्त किया। लकड़हारा भील अगले जन्म में गुह नामक निषाद राजा हुआ, जिसने भगवान राम के चरणों की सेवा कर मोक्ष प्राप्त किया। इति श्री सत्यनारायण व्रत कथा संपूर्णमः। बोलिए श्री सत्यनारायण भगवान की जय। बोलिए विष्णु भगवान की जय। श्री सत्यनारायण जी की आरती। ओम जय लक्ष्मी रमणा, श्री जय लक्ष्मी रमणा, सत्यनारायण स्वामी सत्यनारायण स्वामी, जन पातक हरणा। ओम श्री जय लक्ष्मी रमणा, रतन जड़ित सिंहासन, अद्भुत छवि राजे स्वामी, अद्भुत छवि राजे, नारद करत निरंजन, नारद करत निरंजन, घंटा ध्वनि बाजे। ओम जय लक्ष्मी रमणा। प्रगट भये कलि कारण, द्विज को दर्श दियो स्वामी द्विज को दर्श दियो। बूढ़ो ब्राह्मण बन कर कंचन महल कियो। ओम श्री जय लक्ष्मी रमणा। दुर्बल भील कराल, जिन पर कृपा हारे स्वामी जिन पर कृपा हारे। चंद्रचूड़ एक राजा, चंद्रचूड़ एक राजा, जिनकी विपत्ति हारी। ओम जय लक्ष्मी रमणा। वैश्य मनोरथ पायो, श्रद्धा तज दीनी स्वामी श्रद्धा तज दीनी। सो फल भोग्यो प्रभु जी, सो फल भोग्यो प्रभु जी, फिर स्तोते के नी। ओम जय लक्ष्मी रमणा। भाव भक्ति के कारण, छिन छिन रूप धर्यो स्वामी छिन छिन रूप धर्यो। श्रद्धा धारण कीन्ही तिन के काज है तुम सरयो। ओम जय लक्ष्मी रमणा। ग्वाल बाल संग राजा, वन में भक्ति करी स्वामी वन में भक्ति करे। मन वांछित फल दीनो दीन दयाल हरि। ओम जय लक्ष्मी रमणा। चढ़त प्रसाद सवाया, कदले फल मेवा स्वामी कदले फल मेवा। धूप दीप तुलसी से, धूप दीप तुलसी से, राजे सत्यदेवा। ओम जय लक्ष्मी रमणा। श्री सत्यनारायण जी की आरती जो कोई नर गावे, स्वामी प्रेम सहित गावे। कहत शिवानंद स्वामी मन भजत हरे हर स्वामी मन वांछित फल पावे। ओम जय लक्ष्मी।